हेलो फ्रेंड्स, मैं जीत आपके अपने यूट्यूब चैनल Examdwar में आप सभी का स्वागत करता हूं। मैं हाजिर हूं इस वक्त एक नई सूचना लेकर और ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है, काफ़ी महत्वपूर्ण है और बहुत ही बड़ी खुशखबरी है BSEB की तरफ से। जो भी STET 2019 के रिजल्ट में पास हुए हैं उन सभी के लिए काफ़ी महत्वपूर्ण है। और चलिए देखते हैं क्या है। जैसे मैं आप देख सकते हैं यहाँ लिखा है बहाली की तरफ एक और कदम। इससे जो ये न्यूज़ पेपर में छापा है, जो ये न्यूज़ है, उससे एक बात साबित होती है कि सरकार चाहती है कि बहाली करे। तो STET 2019 में जो भी विद्यार्थी पास हुए हैं उनके लिए एक बड़ी ही खुशखबरी है, यूँ कह सकते हैं एक अच्छा कदम, एक और बहाली की तरफ एक और कदम कह सकते हैं इसे। तो चलिए देखते हैं क्या है खुशखबरी जो हमें BSEB ने दिया है। सबसे पहले देखते हैं, यह है विज्ञप्ति संख्या PR सड़सठ बटा दो हज़ार इक्कीस। यह बिहार विद्यालय परीक्षा समिति पटना की तरफ से यह प्रकाशित किया गया है। यह इसका विज्ञप्ति संख्या ये आज यानी 13 अप्रैल 2021 को, 13 अप्रैल 2021 के न्यूज़पेपर प्रभात खबर का ये कटआउट है, प्रभात खबर में ये छापी गई है, आप देख सकते हैं। तो इसमें क्या है, आइए दिखाते हैं आपको क्या लिखा है। दिनांक 2/4/2021 को ऑनलाइन विधि से आयोजित माध्यमिक शिक्षक पात्रता परीक्षा यानी STET 2019 की पुनर्परीक्षा में सम्मिलित सभी अभ्यर्थी, उनके अभिभावक एवं सर्वसाधारण के लिए आवश्यक सूचना। यानी कि ये जो विज्ञप्ति निकाली गई है इसमें 2 अप्रैल को जो एग्जाम हुआ था, किनका, 106 विद्यार्थियों का जो 3 विषय का एग्जाम रह गया था और वो 2 अप्रैल को लिया गया है, उसके विषय में ये सूचना जारी की गई है। आइए देखते हैं क्या है सूचना। तो सूचना है कि एतद द्वारा सभी संबंधित अभ्यर्थी, उनके अभिभावक एवं सर्वसाधारण को सूचित किया जाता है कि दिनांक 2/4/2021 यानी 2 अप्रैल 2021 को ऑनलाइन विधि से आयोजित माध्यमिक शिक्षक पात्रता परीक्षा यानी STET 2019 की पुनर्परीक्षा के पेपर 1 के उर्दू, संस्कृत और विज्ञान, इन तीनों का ही पेपर, इन तीनों का रिजल्ट नहीं आया है। इसके अलावा 12 विषयों का रिजल्ट आ चुका है, 3 विषय का रिजल्ट अभी बाकी है। उन्हीं 3 विषयों के 106 विद्यार्थियों का पेपर कब हुआ था? ये हुआ था 2 अप्रैल को। उनके बारे में बताया जा रहा है। विषयों का प्रश्न पत्र एवं उत्तर कुंजी समिति के वेबसाइट, ये दिया है इसका वेबसाइट, इस पे आपको दिनांक 13/4/2021, 13/4 यानी आज ही के डेट से ये अपलोड अपराह्न से दिनांक 17/4/2021 पूर्वाह्न तक अपलोड रहेगा। यानी कि जो भी 106 विद्यार्थियों का एग्जाम 2 अप्रैल को हुआ है उनका आज से 13/4 से यानी 13 अप्रैल से 17 अप्रैल तक, 17 अप्रैल तक उनका प्रश्न पत्र और उसका आंसर की इस वेबसाइट पे उपलब्ध रहेगा। इस वेबसाइट का लिंक मैं अपने वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, वहां से आप डायरेक्ट इस वेबसाइट पे जा सकते हैं। चलिए दूसरा क्या है, इसका दूसरा पॉइंट है, उक्त परीक्षा के उत्तर कुंजी में अगर किसी प्रकार की कोई त्रुटि होता है तो समिति की वेबसाइट, इसी वेबसाइट पे साक्ष्य दिनांक तेरह साक्ष्य सहित, यानी अगर आपको लगता है कि कोई प्रश्न गलत है, समिति की वेबसाइट पे जो अपलोड किया गया है वो बोर्ड का जो आंसर की उसमें गलत है, तो आप अपना आंसर की उसमें अपलोड कर सकते हैं। लेकिन उसके लिए क्या करना होगा, उसके लिए आपको साक्ष्य सहित यानी कि एक प्रूफ के साथ जो भी आपका जो भी आपका पेपर होगा, किताब का बुक प्रिंट कोई भी होगा, उसके साथ दिनांक तेरह चार से सत्रह चार तक आप आपत्ति दर्ज कर सकते हैं। कैसे आपत्ति दर्ज करेंगे, तो उसके लिए आपको एक साक्ष्य होना जरूर जरूरी है। तेरह चार से सत्रह चार तक साक्ष्य के साथ आपत्ति दर्ज करना है। चलिए अगला पॉइंट है हमारा, समिति के उक्त वेबसाइट के पोर्टल पर आपत्ति दर्ज करने वाला करने का तरीका निम्नवत है। कैसे आप आपत्ति दर्ज करेंगे, तो सबसे पहले ये साइट ओपन करेंगे, इसके बाद ग्रीवेंस इस पे जाएंगे, उसके बाद फिर आप STET ऑब्जेक्शन क्लिक करेंगे और उसके बाद अपना आपत्ति दर्ज करेंगे। तो ये आपको याद रखना है। क्या है, सबसे पहले इस वेबसाइट वेबसाइट में इस वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, वहां से आप फिर आप वेबसाइट जैसे क्लिक करेंगे, उसके बाद ये ऑप्शन खुलेगा, ग्रीवेंस पे आप क्लिक करेंगे, वहां फिर STET ऑब्जेक्शन पर क्लिक करेंगे और अपना ऑब्जेक्शन वहां डाल देंगे। चलिए आगे देखते हैं। अगला पॉइंट है, STET ऑब्जेक्शन पर क्लिक करने के बाद अभ्यर्थी द्वारा एप्लीकेशन नंबर क्या क्या पूछा जाएगा, application number, roll number, date of birth भरकर लॉगिन करने पर ऑब्जेक्शन पैनल खुलेगा, जहां अभ्यर्थी उत्तर कुंजी पर अपनी आपत्ति दर्ज करा सकते हैं। तो क्या क्या डालना होगा, एप्लीकेशन नंबर आपको रखना होगा, रोल नंबर और डेट ऑफ बर्थ, उसके बाद आप लॉगिन कर सकते हैं। चलिए आगे देखते हैं। अगला पॉइंट है, आपत्ति सिर्फ ऑनलाइन माध्यम से ही स्वीकार किए जाएंगे, निर्धारित अवधि के बाद प्राप्त आपत्तियों पर कोई विचार नहीं किया जाएगा। तो ये था हमारा न्यूज आज का, और ये बहुत बड़ी खुशखबरी है उन विद्यार्थियों के लिए जो STET 2019 में क्वालिफाई किए हैं, क्योंकि जो चौरानवे हज़ार शिक्षक बहाली का जो मामला था वो पाँच अप्रैल को शिक्षा मंत्री के द्वारा कहा गया था कि केस मेंशनिंग कराया गया है, लेकिन उस पर कोई विचार नहीं हुआ, वो केस अभी तक लटका पड़ा है, उस पर कोई वो कोई उस पर कोई कोर्ट केस वो कोर्ट में आया ही नहीं उसका मामला पाँच अप्रैल को। लेकिन फिर भी ये जारी करने के बाद ऐसा लग रहा है कि सरकार चाहती है कि जल्दी से जल्दी भर्ती करे, इसलिए ये अभी उत्तर कुंजी जारी किया गया है। हो सकता है पाँच अप्रैल को जो सुनवाई होनी थी उनके जज साहब अभी कोरोना से पीड़ित हैं, तो उनके ठीक होते ही या फिर जैसे भी हो, जैसे ही ये कोर्ट केस समाप्त होता है उसके बाद उस पर ज़रूर आगे की कार्रवाई की जाएगी। फिलहाल ये तो देख सकते हैं आप, तो तेरह चार से याद रखिएगा, तेरह चार से सत्रह चार तक आप इस पर आपत्ति दर्ज कर सकते हैं। हम आपसे फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक अगर अगर अभी तक आपने Examdwar चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लीजिए, साथ ही एक बेल आइकन है उसे भी प्रेस कर ले ताकि हर हमारे आने वाले वीडियो का नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले प्राप्त हो। साथ ही हमने इससे पहले बीएसईबी को एक STET 2019 के रिजल्ट के बाद बीएसईबी को एक RTI लगाया था, उस RTI का क्या जवाब आया है इसके लिए हमने वीडियो, वीडियो डाल दिया है। आप उस वीडियो में देख सकते हैं कि हमने आपके मन में जो भी सवाल चल रहे हैं, लगभग 8 सवाल हमने पूछे हैं बीएसईबी से उस RTI के जरिए, और उसमें से 6 सवाल का जवाब नहीं आया है, लेकिन 2 सवाल को उन्होंने कह दिया कि उसका जवाब नहीं है, वो संबंधित नहीं है। क्या-क्या सवाल है आप देख सकते हैं जाके उस वीडियो में, और जो जवाब आया है उसका भी लेटर हमने उसमें डाल दिया है। इसके नीचे आपको उसका लिंक मिल जाएगा, वहाँ से आप वो वीडियो भी देख सकते हैं। जैसे ही और भी कोई न्यूज़ आती है तो हम आपको सबसे पहले देंगे। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत। इस वीडियो को लाइक जरूर कीजिएगा, साथ ही से शेयर कर दे अपने सभी दोस्तों में। Examdwar के चैनल को सब्सक्राइब कर ले। जय हिंद, जय भारत।